Hello Friends! मेवा नाईम और आज हम बात करेंगे वर्काउट कैसे बनाते हैं मतलब वर्काउट डिजाइन कैसे करते हैं माने एक्सरसाइज डिजाइन कैसे किया जाता है अलग-अलग बॉडि वेट के इसाब से मान लिजे आपका वेट है पाचास के करीब और आपको muscle gain करना है तो आप workout किसे design करेंगे सबसे पहले आपको ये देखना है कि आपके body में muscle बहुत कम है आगर आपका weight 50 और 55 के करीब है तो muscle जो है इसकी size आपकी body में कम है तो उस size को बढ़ाने के लिए आपको ऐसी exercise करने पड़ेगी जिसमें वो अच्छे से grow हो पाए अच्छे से बढ़े अब वो बढ़ता कैसे है पहले ये छोड़ा जान लेते हैं देखी दोस्तों हम जब gym में जाते हैं और जब हम कोई भी exercise करते हैं जिसे biceps किया, shoulder press किया chest का exercise किया, back का exercise किया या पर tricep का exercise किया तो हर exercise में हम अपने एक particular muscles को तूड़ते हैं जिसे कि अगर मैंने bicep का exercise किया है तो bicep में मेरा जो muscle है वो तूड़ जाता है मतलब breakdown होता है और उस breakdown की वज़े से वहाँ पे दर्द शुरू होता है हलका हलका सा आना हमको pain होता है हमको पता चलता है कि हाँ आज exercise किया है तो समझ लीजे process क्या होता है कि example कि आज सौमवार है और सौमवार के दिन आपने bicep का exercise किया बहुत अच्छा exercise किया आपको pain भी होने लगा फिर आप जब घर जाते हो तो आप जो खाना खाते है जिसमें protein होता है और आप जब सोते हो जिसमें muscle recover होता है उस दोरान आपका body क्या करता है जहां पे भी muscle breakdown हुआ है तूटा है वहाँ पे वो repairing का काम करता है body उसको repair करता है और उसको वापस जैसा था वैसा बनाता अब for the example मान लेते हैं कि आप जूसरे सोमवार को वापस आपने biceps लगाया वापस से आपका बेक breakdown हुआ और वापस से आपका body उसको repair कर लिया अब एक चीज़ यहाँ पे छोटी सी change होती है जब आप तीसरी बार या चौती बार जब आपका workout सेम वाला बिल्कुल सेम वाला करते हो तो वहाँ पे वापस से आपका muscle breakdown होता है लेकिन इस बार body सिर्फ मतलब हमारा जो body है उसको सिर्फ repair नहीं करता है उसको वो repair करने के साथ-साथ वहाँ पे कुछ extra fibers भी बनाता है जिसको हम हमारी language में hypertrophy बोलते हैं और एकदम DC language में बोलेंगे कि muscle बढ़ा है muscle नया बना है ठीके तो ऐसे muscle बढ़ता है जिसको आईपोट्रोफी बोलते हैं तो हमको ACS करनी है कि जिससे हमारा muscle बढ़े अब इसका एक बहुत simple सा formula है कि अगर आपके बड़े muscles हैं जिससे आपका chest है shoulder है sorry chest है back है legs है या आपके बड़े muscles है तो shoulder है biceps, triceps, trapezius, calf या आपके छोटे muscles है तो जो बड़े muscles है उनमें हमको जादा heavy weight उठाना है मान लिजा अगर आप chest के exercise करते हो तो chest के अंदर आप 5 kilo, 7 kilo weight नहीं उठाओगे उसकता आप initial stage पे light weight रखो लेकिन आपको बाद में उसको बढ़ाते जाना है तो आपका workout कैसा रहेगा for the example अगर आप chest ले रहे हो तो chest के आप 5 exercise करेंगे और 5-5 exercise के आप 3 set लगाएंगे जैसे के मैंने पहली chest के exercise ले लिए chest press बेंच के उपर so कर सीधी तो अगर वो मैं करता हूँ तो उसके में 3 set करूँगा लेकिन weight में थोड़ा ज्यादा लोगा मेरे rate मेरा जो repetition counting है वो होगा 12, 10 और 8 ठीक है उसके बाद मैं जाऊँगा incline bench press के उपर जहाँ पर again मैं dumbbell या मेरा barbell से में chest press करूँगा for my upper chest तो again मेरा ratio रहेगा repetition वाला 10 पहले set में 12 दूसरे set में 10 और दूसरे set में 8 repetition ही लगाँगा उसके बाद मैं और कोई हो सकता है decline bench press के उपर जाऊँ और decline में again bench press करता हूँ तो वहाँ पर मैं वापस से formulation लगा 12 repetition 10 repetition और 8 repetition fine अब मैं जाऊँगा cable crossover पर जो मेरा isolation moment है ठीक है power moment नहीं isolation moment है तो वहाँ पर मेरा ratio रहेगा 3 set 10 10 के लगाँगा और फिर आखरी में मैं अगर pack deck लेता हूँ या fly लेता हूँ cable fly लेता हूँ तो उसमें मेरा repetition ratio रहेगा 10 10 के 3 set तो यह होगा है मेरी 5 exercise ठीक है 3 3 set वाले लेकिन यहाँ पर आप नोटिस कीजिए कि मैंने जो counting रखे हैं वो 12 10 और 8 मतलब मैंने वजन बढ़ाया है repetition कम रखे तो इससे आपका muscle growth करेगा ठीक है एक और चिसका ख्याल यह रखना है कि आप 2 exercise करेंगे 2 type की exercise करेंगे एक होगा compound moment compound moment मतलब जिसमें आप एक से जादा muscle को यूज करोगे जिससे कि अगर मैंने प्रेस कर रहा हूँ किसी विदर है कि कहा चाहिए machine में प्रेस करो मैं मेरा chest के exercise में chest shoulder का अगला भाग जिसको interior deadroid बोलता है और यह जो triceps है इन तीन चीज़ों को मैं इस्तिमाल करता हूँ तो यह हो गया मेरा compound moment और जब मैं fly करूँगा तो मैं मेरे दो ही muscle को यूज कर रहा हूँ एक मेरा chest है ठीक है upper और minor जैसे कि उस को हम बोलेगे pectoralis major और pectoralis minor तो सिर्फ मेरे यही muscle यूज करेंगे इसलिए है मेरा isolate moment है इससे क्या होगा कि मेरा muscle जो है chest का वो पूरे तोड़ पे निचूड जाएगा पूरे तोड़ पे तूड़ जाएगा फिर जब मैं उसको घर जाऊंगा खाना खाऊंगा अच्छा सा protein लोगा और आराम करूंगा तब वो record होगा ठीक है अगली बार जब मैं weight करूंगा तो मैं कोशिश यह करूंगा कि पिछली बार से मैं थोड़ो weight जादा लूग कोशिश करूंगा अगर मैं हो रहा है तो तीसरी बार मैं यह चीज़ करूंगा और इससे घ्री घ्रे में अपना body का muscle का size बड़ा लोगा अब रही बात back की तो back में भी हम यह करेंगे कि 5 अलग-अलग exercise हम लोग चूज करेंगे bent over rowing ले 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 लेंगे dumbbell rowing ले ले लेंगे फिर वो lat pull down जो उपर सा मिलचे की तरब करता है lat pull down ले ले लेंगे हम लोग rowing जो है cable rowing करेंगे ठीक है single arm से cable rowing कर सकते हैं तो इसी variations हम लोग जो है back के अंदर भी 5 exercise लेंगे repetitions ratio 12, 10 और 8 ठीक है depend करेगा आपके उपर और यह repetitions value के अंदर हम अपना exercise को खतन करेंगे ऐसे लेक के अंदर भी हम 5 अलग-अलग exercise करेंगे और 3-3 set करेंगे तो यह एक funda होता है muscle gaining का अगर आपको muscle gain करना है size gain करना है तो आपको repetitions कम रखने है और weight ज़्यादा रखना है और बड़े muscles को ज़्यादा target करना है compound moment ज़्यादा करने है जिससे हम chest press है bent over rowing है squats है, deadlift है, steep leg deadlift है T-bar row है यह सारे exercise हम अपने workoutment add करेंगे जिससे हमारा जो natural hormones है testosterone वो improve हो और वो हमारा body बनने में मदद करेंगे और जब छोटा muscle जैसे कि biceps करेंगे, triceps करेंगे, shoulder करेंगे तो इसमें हम 3 exercise बहुत हो गई आठ, 12, 10 आठ, जोसे हम set कर सकते हैं विसा करेंगे लेकिन छोटे muscles को भी आराम देना ज़र हो रही है तो हम उसका setup ऐसे करेंगे कि chest के दिन हमारा shoulder use होता ही triceps and shoulder तो हम क्या करेंगे, chest के दिन हम chest shoulder triceps तीनों तीन muscle exercise कर लेंगे उसके बाद back के साथ तो हमारा bicep यूज़ा तो back के दिन जब हम back लगा रहे हैं, हम bicep की भी तीन exercise कर ही लेंगे साथ में और leg का दिन, जब हम leg लगा रहे हैं तो वो हमा लग सकते हैं तो जोस्तों ये था basic छोटा सा आपको trial, आप अपने से सबस्टों खर को कर सकते हैं तो हम सबस्क्रीब ये